Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिल्कुल नए डिज़ाइन का टॉप, shoulder ruffers. तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, कपड़े को हमने फोर लेयर में रखा है, ठीक है? और इसको लंबाई से नाप लेंगे, जितना आप लंबा टॉप बनाना चाहें उस हिसाब से नाप लें। तो यहाँ पर हम जो ये कपड़ा ले रहे हैं पच्चीस इंच ले रहे हैं और तेईस इंच का हमारा ये टॉप रहेगा तैयार। तो यहाँ से इसे ऐसे ही सीधा कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए कपड़े की चौड़ाई है जो ज़्यादा है तो हमने कम कर ली है। इस तरीके से यहाँ पर चौड़ाई आप अपने मेजरमेंट के हिसाब से रखें, फुल लेयर में ही लेना है कपड़ा। और इस तरीके से तो यहाँ पर हमने चौदह इंच लिया है। यहाँ से इसे सीधा कट कर देंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसमें से हमें अपनी रफल्स बनानी है और नेक के लिए पट्टी निकालनी है। तो सबसे पहले अब यहाँ पर हमें शोल्डर नापना है। तो जो भी आपका शोल्डर है यानी तीरा है उसका हाफ ले लें। तो यहाँ पर हमारा चौदह है तो चौदह का हाफ हमने सात इंच लिया, हाफ इंच और ले लिया है सिलाई के लिए। तो जितना हमने तीरा लिया है उतना ही हमें आर्म होल्स लेना है इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो भी है आपके मेजरमेंट से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखें। ये बैक पीस के लिए मार्क डाल दिया है और हाफ इंच अंदर की तरफ लेके फ्रंट पीस के लिए। अब यहाँ से चौड़ाई का फोर्थ भाग लेंगे। जो भी आपकी चौड़ाई का फोर्थ भाग है वो ले लें। हमारा है साढ़े नौ इंच, ठीक है। इसमें दो इंच और एक्स्ट्रा रखेंगे तो साढ़े ग्यारह इंच लिया है। और एक डेढ़ इंच और भी आप चाहें तो इसमें लूजिंग रखें, क्योंकि टॉप जितना लूज होता है उतना ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर चौदह इंच पे हमें कमर के लिए मार्क लेना है। तो इसी तरीके से हमें कमर का फोर्थ भाग लेना है। तो ये हमारा फोर्थ भाग है साढ़े आठ और उसमें हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है, ठीक है। इसी तरीके से ऐसे तिरछा करके मार्क लगा देंगे। ये हमारी फिटिंग का मार्क है, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पर जैसे मार्क डाला है उसे ही हमने कट कर लिया है। अब नेक लेना है, ऊपर से हमें लेना है थ्री इंच और जो नीचे की तरफ गहराई रखेंगे वो हम छः इंच रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर साढ़े छः इंच लेंगे, हाफ इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे। ये फ्रंट पीस के लिए है। और यहाँ पर वी शेप डालेंगे तो वी शेप के लिए हमें दो इंच पर मार्क डालना है इस तरीके से, ठीक है। तभी वी शेप अच्छे से आती है। अब बैक पीस के लिए लेंगे तो नीचे की तरफ जो गहराई लेंगे वो ढाई इंच लेंगे और चौड़ाई हमने दोनों पीस की बिल्कुल बराबर रखनी है। तो इसमें भी हमने कर्व डाल दिया है। सबसे पहले हमें बैक पीस के लिए कटिंग करनी है और हाफ इंच का मार्क आर्म होल्स की तरफ डाउन करेंगे इस तरीके से।
तो यहाँ पर बैक पीस को हमने निकाल दिया है। अब इसके बैक पीस को हमें अलग कर लेना है, फ्रंट पीस को अलग करना है। तो बैक पीस की इसकी कटिंग हो चुकी है, फ्रंट पीस के नेक और आर्म होल्स की कटिंग और होगी जो हमने गहराई दी है आर्म होल्स में। तो जैसा हमने नेक फ्रंट पीस के लिए मार्क किया है ऐसे कट कर लेंगे और हाफ इंच की जो गहराई दी है इसमें इसको भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसकी शेप आई है और इसके नेक के लिए पट्टी कट कर लेंगे। तो डबल कपड़ा रखा है हमने इसके नीचे और इसे ही सेम तरीके से कट कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ से भी इसी शेप में कट कर लेंगे और आर्म होल्स के लिए भी ऐसे ही पट्टियाँ कट कर लेंगे और हमने बैक पीस के लिए भी पट्टी कट कर ली है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें फोल्ड कर लेना है बाहर की साइड से पट्टी को और इस नेक के ऊपर इस तरीके से रखेंगे कपड़े की सीधी साइड और यहाँ पर सिलाई लगा के इसे अंदर की तरफ पलट देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें हमने सिलाई लगा ली है और इसमें हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं नॉचेस और तब इसे अंदर की तरफ पलटना है। तो यहाँ पर अंदर की तरफ पलट के इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर इसी शेप में सिलाई लगानी है, सुई को नीचे की तरफ करके तब मशीन को घुमा के लेना है। तो यहाँ पर सिलाई हमने पूरी लगा ली और बैक पीस को भी हमने बना लिया है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ है और हमें इसका तीरा जॉइंट करना है, ठीक है। तो यहाँ से जॉइंट करेंगे, दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली है और सेम तरीके से इसकी आर्म होल्स पे पाइपिंग लगा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसके आर्म होल्स पे भी हमने पाइपिंग लगा ली है। तो यहाँ पर एक पट्टी हमने जो लंबाई में ली है बीस इंच और चौड़ाई में ली है पाँच इंच। तो इसे हमें एक साइड से पहले फोल्ड करना है, इस तरीके से पहला फोल्ड और दूसरा फोल्ड, डबल फोल्ड करके सीधी सिलाई लगा देनी है। और ये हमें दोनों तरफ से पट्टी फोल्ड करनी है और ये इसकी जो छोटे सिरे हैं इनको भी हमें इसी तरीके से फोल्ड कर लेना है, यानी कि हमें चारों तरफ से पट्टी को फोल्ड कर लेना है।
तो ऐसे ही इधर से भी फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चारों तरफ़ से हमने फोल्ड कर लिया है और ये बॉबिन वाली जो लास्टिक होती है, वो हमने बॉबिन में डाल ली है और इसे नीचे लगाना है, ठीक है? और इसमें बीस सेंटर में सिलाई लगानी है। तो ये जो वाली लास्टिक होती है, आप किसी भी दुकान पे जाएँ तो वहाँ पर बॉबिन वाली इलास्टिक बोलें तभी आपको मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए इसमें हमने सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पर देखिए इसमें हमने सिलाई लगा ली है और यहाँ पर तीरा को नापेंगे तो ये हमारा चार इंच आ रहा है, ठीक है? और इसमें दो इंच पे हमें मार्क करना है इस तरीके से। तो सिलाई है बीच में, यहाँ से हमें पाँच इंच इधर की साइड लेना है और पाँच इंच इधर की साइड लेना है, इस चीज़ का ध्यान रहे इस तरीके से, ठीक है? तो यहाँ से पाँच इंच लिया है, इधर की साइड भी हमें पाँच इंच ही लेना है। इसके ऊपर ये हमें लगानी है। तो इस तरीके से रखेंगे और टक कर लेंगे यहाँ से, ठीक है? तीन से चार बार सिलाई को चलाएँगे और इसके बीच सेंटर में इसी तरीके से सिलाई लगाएँगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से समझा पाई हूँ। अगर फिर भी समझने में कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं तुरंत रिप्लाई करूँगी। तो यहाँ पर देखिए इसको हमने सिल लिया है। तो यहाँ पर भी हमें तीन से चार बार सिलाई को एक साथ ये चलाना है और ये इसी तरीके से इधर की साइड भी लगा लेंगे। तो दोनों तरफ़ हमने इस फ्रिल को लगा लिया है। अब इसकी लास्ट वाली जो फिटिंग की सिलाई होती है वो लगानी है। तो ये सिलाई आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से लगाएँ। तो सेम तरीके से ये हमें दूसरी तरफ़ भी लगानी है, जैसे हमने इधर की साइड सिलाई लगाई है, इसी तरीके से हमें इधर की साइड भी लगानी है। और भी हमने काफ़ी सारे designer top अपने चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, आप वहाँ पर देख सकती हैं। तो हमने डिज़ाइनर ब्लाउज और डिज़ाइनर बाजू भी अपने चैनल पर अपलोड किए हुए हैं, आप वहाँ पर विजिट करें। तो यहाँ पर देखिए अब नीचे से बॉटम को फोल्ड करना है, पहला फोल्ड हाफ़ इंच पे, दूसरा भी हाफ़ इंच पे लेंगे और इसमें सिलाई लगाएँगे।
तो यहाँ पर देखिए बॉबिन वाली जो लास्टिक होती है, उसको नीचे की तरफ़ लगा रहे हैं तो यहाँ पर दिखाई दे रही है तो ये हम बाद में लगाएँगे उल्टी तरफ़, ठीक है? तो सबसे पहले हमें इसे इसी तरीके से फोल्ड कर लेना है पूरे को और पीछे बैक साइड में ये बॉबिन वाली इलास्टिक लगा के रॉन्ग साइड और पूरे बॉटम में सिलाई लगा देंगे। और इसको हल्के हाथ से ही फोल्ड करना है, ज़्यादा खींचना नहीं है, खींचने से झोल आ जाता है कपड़े में। तो इसी तरीके से हल्का हल्का पलट के इसे फोल्ड करना है, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए इसको हमने पूरे को फोल्ड कर लिया है और इसे सीधा कर लेना है। इसका लुक बहुत ही प्यारा आया है, ठीक है? नीचे हमने इलास्टिक लगा लिया और यहाँ पर इसमें बटन लगा देंगे, ठीक है? आप कोई ब्रॉच वगैरह भी लगा सकती हैं। तो इस तरीके से आप बटन भी लगा सकती हैं और ब्रॉच भी लगा सकती हैं। इसके नीचे बॉटम में भी हमने सिलाई लगा ली है। ये किस तरीके से बनाया है हमने आपको बता दिया है। Thank you for watching.